दिल्ली के उप्राजिबाल नजीब जंग ने आतुचानक इस्तीफा दे दिया है उन्होंने भारत सरकार को अपना इस्तीफा सौब दिया है नजीब जंग ने अपने इस्तीफे में प्रदान मंतरी नरेंदर मूधी का धन्यवाद दिया। थी कि वो पढ़ाय लिखाई के शित्र में लौट जाएं अब वो अपनी इच्छा पूरी कर रहे हैं नजीब पहले भी जामिया युनिवर्सिटी में वाइस चांसलर और प्रोफेसर रह चुके हैं आपको बता दे कि नजीब जंग नौचलाई 2013 से दिल्ली के उपरा जेपाल थे ऐसे में अभी उनका डेट साल का कारेकाल बाकी है लेकिन कारेकाल खत्म होने से पहले ही आज उनूने इस्तीफा दे दिया जंग के जानक दिये गए स्तीफे पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं बीते सालों में दिल्ली सरकार और राजेपाल के प्रतिक्रिया देते हुए का कि नजीब जंग को हमारी शुपकाम नाएं नजीब जंग का बरताव उनका अपना नहीं था वो किसी और के प्रभाव में बरताफ कर रहे थे वहीं कॉंग्रेस नेता जेपी अगरुवाल ने इस्तीफे पर चिंता जटाते हुए कहा कि पाइदा नहीं हो रहा तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया वहीं सूत्रों के हवाले से खबर ये भी है कि खुद केंद्र सरकार नजीब जंग के फैसले से हैरान है तो दिल्ली के उपरा जिपाल ने अज इस्तीफा दे दिया है वहीं अब उनके इस्तीफे के बाद अगले अब राज्यपाल के नाम को लेकर अटकलों का दौर शुरू हो गया है कि आखिर कौन होंगे दिल्ली के अगले LG देखते रहें डीबी लाइव